एक गाना आप लोगों ने सुना होगा, बॉलीवुड में बहुत फेमस गाना है, वैसे भी लोग गाते रहते हैं, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना। मतलब अगर आप फेमस हैं, अगर आप बड़े स्टार हैं, तो फिर कुछ न कुछ तो लोग आपके बारे में कहेंगे ही कहेंगे। भाई ROHIT SHARMA को लेकर के थोड़ा सा मैं इमोशनल हूं, विराट कोहली को लेकर के थोड़ा सा मैं इमोशनल हूं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हर चीज़ में मैं कह दूंगा कि नहीं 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 भाई रोहित ने बिल्कुल सही कहा या विराट ने बिल्कुल सही कहा, कुछ भी करेंगे तो सब कुछ सही है। लेकिन यह भी बात तय है कि अगर रोहित और विराट ने अगर गलती नहीं की है और उसके बाद अगर कुछ आकर के लोग कहते हैं कि नहीं ROHIT SHARMA से महागलती हो गई, उन्होंने तो जानबूझ करके फलाने प्लेयर को मौका नहीं दिया, नाइंसाफी हो गई, तो SPORTS TALK जवाब देगा, चाहे वो कितने बड़े मीडिया हाउस क्यों ना हो। तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है, चैनल को जरूर Subscribe कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और लगातार बने रहें SPORTS TALK के साथ में। प्लीज आप सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है, कहां से आप इस वीडियो को देख रहे हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। और मैं आपको बताने जा रहा हूं कि भाई पूरा मामला क्या है, किस तरीके से कुछ बड़े मीडिया हाउसेस इस समय ROHIT SHARMA को अब टारगेट करने लग गए हैं। बात इस बात को लेकर के शुरू हुई, कल शुभमन गिल ने शतक लगाया, कल ऋषभ पंत ने शतक लगाया, भारतीय टीम ने 515 रनों की टारगेट दे दी बांग्लादेश को कि भाई आप आइए बैटिंग करने के लिए। अब कुछ सो कॉल्ड बड़े एनालिस्ट, जर्नलिस्ट लोगों का कहना है कि भाई ROHIT SHARMA ने kl rahul के साथ में नाइंसाफी क्यों कर दी। kl rahul 22 रन पर बैटिंग कर रहे थे, 19 गेंदों का सामना किया था, बेहतरीन बैटिंग चल रही थी, क्या ही फर्क पड़ता अगर एक दो घंटे और बैटिंग कर लेते, उनका भी 100 आ जाता, उनका भी 60-70 आ जाता, उनको कॉन्फिडेंस मिलता। बड़ी खूबसूरत बात है भाई, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, बात में तो दम है कि अगर मौका दे देते ROHIT SHARMA तो जिस लय में kl rahul खेल रहे थे कल कमाल लाजवाब राहुल बन जाते। लेकिन भाई एक चीज मुझे बताओ, आपने 514 रनों की बढ़त ले ली, 515 रनों का टारगेट दे दिया, ये सारी चीजें ROHIT SHARMA के खिलाफ में बोलने से पहले यह भी तो समझना चाहिए कि ऊपर कोई नीला आसमान नहीं था, काले घने बादल थे, काले घने बादल। और अगर यह सोच नहीं होती तो ऋषभ पंत 200 बनाने के लिए खेल लेते, फिर क्या जरूरत थी ऋषभ पंत को आड़े तिरछे शॉट मारने की शतक लगाने के बाद, या 200 रन तो फिर शुभमन गिल भी बना लेते, क्या जरूरत थी उनको भी तेज खेलने की। आपने देखा होगा कि कल जब तीसरे दिन की खेल की शुरुआत हुई, पहले घंटे के बाद ऋषभ पंत और शुभमन गिल ये दोनों तेज गति से बैटिंग कर रहे थे, दोनों।
और वो इसलिए कर रहे थे क्योंकि भाई काले घने बादल ऊपर, कब बारिश हो जाए, हो सकता है कि कुछ आपका सेशन जो है वो निकल जाता। अगर मैं एक आपको क्लियर कट बात बता रहा हूं, रियलिटी बता रहा हूं मीडिया में, सुन लीजिए आप लोग, और चैनल को भी Subscribe कर दीजिएगा। जो लोग कह रहे हैं ना कि ROHIT SHARMA ने मौका दे देना चाहिए था kl rahul को, मैं आपको लिख करके दे रहा हूं कि अगर ROHIT SHARMA मौका दे देते, पहली बात तो ROHIT SHARMA के बार-बार मौके देने पर ही kl rahul खेल रहे हैं टीम में, पहली बात तो आप लोग ये समझ लीजिए। दूसरी बात है कि अगर गलती से ROHIT SHARMA कहते कि कोई फर्क नहीं पड़ता, चलो ठीक है kl rahul को भी एक घंटा हम खिला देते हैं या दो घंटे हम खिला देते हैं, और अगर kl rahul ने मान लीजिए कि रन कर दिए और उसके बाद अगर बारिश आ जाती, क्योंकि बारिश के बारे में तो ROHIT SHARMA को नहीं पता है ना कि कब बारिश आएगी कब नहीं आएगी। फॉरकास्ट में आप एक तरीके से you know उम्मीद ही करते हो कि फॉरकास्ट में कि रेन दिखा रहा है, कई बार बारिश आ जाती कई बार नहीं आती है। 99% फॉरकास्ट दिखा रहा था इंडिया पाकिस्तान मैच में 2022 वर्ल्ड कप में, लेकिन एक बूंद बारिश नहीं हुई एडिलेड में या मेलबर्न में जो मैच खेला गया था। तो हर बार फॉरकास्ट सही हो जाए इसकी कोई गारंटी नहीं है, लेकिन जब काले घने बादल आपके सर के ऊपर में हो, 514 रनों की आपके पास में बढ़त हो, तो आप क्या करोगे? आप कहोगे ना कि भाई जल्दी जल्दी डिक्लेयर करो, जितने ओवर्स हैं करें, इनको आउट करें। मैं आपको दावे के साथ कह रहा हूं कि अगर गलती से कल दो घंटे और खिला देते ROHIT SHARMA, 600 साढ़े छह सौ रनों की बढ़त हो जाती, और अगर आज बारिश हो जाती चौथे दिन, मान लीजिए कि आज का सत्र नहीं होता, आज का खेल नहीं होता, यही तमाम जर्नलिस्ट ROHIT SHARMA के कपड़े फाड़ देते, इनकी कप्तानी पर सवाल उठा देते। 500 रनों की बढ़त, उसके बाद क्या देख रहे थे? आपको पता था काले घने बादल आसमान के ऊपर में, आपने क्यों नहीं डिक्लेयर किया? चिट भी अपनी पट भी अपनी, दोनों तरफ से अपनी बात रख देनी है। ROHIT SHARMA ने क्यों नहीं मौका दिया kl rahul को? मौका इसलिए नहीं दिया क्योंकि ऊपर काले घने बादल थे। दूसरी बात है कि भाई ROHIT SHARMA ने बार-बार मौका दिया, इसीलिए kl rahul का हम सब नाम भी ले रहे हैं। दूसरे CAPTAIN होते तो शायद kl rahul को ड्रॉप भी कर दिया जाता। तो भाई ये बात मैं कहना चाह रहा हूं, ROHIT SHARMA ने कुछ भी गलत नहीं कहा। जो भी लोग सोशल मीडिया पर इस तरीके की बातें कर रहे हैं वो बेसलेस, मतलब एकदम बेसलेस बात है मेरे लिए। ROHIT SHARMA भारत के नंबर वन CAPTAIN है, भारत के नंबर वन CAPTAIN रहेंगे। और आप लोग को बता दूं कि ROHIT SHARMA ने इतिहास रच दिया है, इतिहास। जो काम महेंद्र सिंह धोनी, विराट कोहली अब तक भारत के तमाम कप्तान नहीं कर पाए, वो ROHIT SHARMA ने करके दिखाया है। मैं आपको बता देता हूं क्या इतिहास रचा है। 581 टेस्ट मैच का हमारा रिकॉर्ड है, 581, 1932 से हम टेस्ट मैच खेल रहे हैं, लेकिन अब तक कभी ऐसा नहीं हुआ था जहां पर कि number of winning test match, यानी कि जितने मैच हम जीते हैं वो हार से ज्यादा हो, आज तक कभी नहीं हुआ था। लेकिन पहली दफा हुआ ROHIT SHARMA की कप्तानी में, पहली दफा हुआ है। इस समय हमने one sixty, one seventy nine यानी कि एक सौ उन्यासी टेस्ट मैच जीते हैं और एक सौ 78 टेस्ट मैच हारे हैं, यानी कि जीत हमारी ज्यादा है, हार हमारी कम है। 222 टेस्ट मैच हमने ड्रॉ किया है ROHIT SHARMA की कप्तानी में। इसमें मेहनत विराट कोहली का भी है, महेंद्र सिंह धोनी का भी है, तमाम कप्तानों का है, लेकिन ये अचीवमेंट इन्हीं की कप्तानी में हमें मिला है। तो किसी को यार इस तरीके से कह देने से कुछ नहीं होगा, जो रियलिटी है वो रियलिटी है। इस समय बेस्ट कैप्टन न सिर्फ भारत के बल्कि दुनिया के ROHIT SHARMA है। आप लोगों को भी क्या इसके बारे में कहना है कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल को जरूर Subscribe कर दीजिएगा दोस्तों, और वीडियो को भी लाइक कर लीजिएगा।